जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय मौनी अमावस्या की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आज हम आपको वर्ष 2024 की मौनी अमावस्या के संबंध में सारी जानकारी देने जा रहे हैं। तो माघ मास की अमावस्या तिथि को मौनी अमावस्या के नाम से जाना जाता है। तो आज की इस विशेष वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वर्ष 2024 में माघ मास की अमावस्या अर्थात मौनी अमावस्या किस दिन को आ रही है, मौनी अमावस्या का शुभ मुहूर्त कौन सा है और मौनी अमावस्या का हमारे हिंदू धर्म में क्या महत्व है, मौनी अमावस्या के दिन किस जगह पर स्नान करना ज़्यादा शुभ माना जाता है और मौनी अमावस्या के दिन क्या चीज़ दान करनी चाहिए कि जिससे भगवान की कृपा को प्राप्त किया जा सके। सारी जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने जा रहे हैं। तो सबसे पहली बात यह है कि हमारे हिंदू धर्म में अमावस्या तिथि का बड़ा ज़्यादा महत्व बताया गया है और माघ मास की अमावस्या अर्थात मौनी अमावस्या का महत्व बहुत अधिक हो जाता है क्योंकि यह माघ मास में आती है। आप सबकी जानकारी के लिए हम यहाँ पर बता दें कि आजकल माघ मास में प्रयागराज में माघ मेला चल रहा है और प्रयागराज में माघ मेले का तीसरा स्नान मौनी अमावस्या के दिन ही किया जाएगा। तो मौनी अमावस्या का हमारे हिंदू धर्म में बड़ा ज़्यादा महत्व है। इस दिन गंगा जी में स्नान करना शुभ माना जाता है। अगर गंगा स्नान ना हो सके तो बाकी पवित्र नदियों में स्नान किया जा सकता है। अगर वहां पर भी स्नान ना हो सके तो घर में रहकर स्नान करते समय नहाने के जल में थोड़ा सा गंगा जल मिला लेना चाहिए, तो भी गंगा स्नान का पुण्य फल मिल जाता है। जो लोग मौनी अमावस्या के दिन प्रातःकाल गंगा जी में स्नान करते हैं और उसके बाद पितरों के लिए तर्पण करते हैं और उसके पश्चात दान पुण्य आदि का कार्य करते हैं, उन्हें भगवान की बड़ी ज़्यादा कृपा मिलती है। मौनी अमावस्या के दिन दान का विशेष महत्व बताया गया है। तो अब हम आपको यहाँ पर बताने जा रहे हैं कि इस वर्ष 2024 में मौनी अमावस्या अर्थात माघ मास की अमावस्या किस दिन आ रही है। तो वर्ष 2024 में माघ अमावस्या अर्थात मौनी अमावस्या 9 फरवरी 2024 दिन शुक्रवार को है। जी हाँ, मौनी अमावस्या इस वर्ष 9 फरवरी 2024 दिन शुक्रवार को है। अमावस्या तिथि का शुभारंभ 9 फरवरी 2024 दिन शुक्रवार को सुबह आठ बजकर दो मिनट पर हो जाएगा और अमावस्या तिथि की समाप्ति 10 फरवरी 2024 दिन शनिवार को सुबह चार बजकर अट्ठाईस मिनट पर हो जाएगी। इस कारण मौनी अमावस्या अर्थात माघ मास की अमावस्या 9 फरवरी दिन शुक्रवार को ही है। तो अब हम आपको यहाँ पर बताने जा रहे हैं कि माघ अमावस्या अर्थात मौनी अमावस्या में स्नान का शुभ मुहूर्त कौन सा है।
उस दिन किस समय स्नान करने का ज्यादा महत्व है। तो वैसे तो माघ मास की अमावस्या अर्थात मौनी अमावस्या के दिन आप किसी भी समय स्नान करने वो शुभ ही माना जाएगा, क्योंकि मौनी अमावस्या का सारा दिन शुभ होता है। लेकिन प्रातः स्नान का बड़ा ज्यादा महत्व बताया गया है। पवित्र नदियों में स्नान ब्रह्म मुहूर्त से ही आरंभ हो जाता है। तो मौनी अमावस्या 9 फरवरी दिन शुक्रवार को ब्रह्म मुहूर्त का जो समय है वो सुबह पाँच बजकर इक्कीस मिनट से लेकर सुबह छह बजकर तेरह मिनट तक रहेगा। ये ब्रह्म मुहूर्त का समय है। इस समय के बीच में आप स्नान कर सकते हैं, इसके बाद भी आप स्नान कर सकते हैं, लेकिन ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करना ज्यादा फलदायी माना जाता है। और हमारे हिंदू धर्म ग्रंथों में स्पष्ट बताया गया है कि मौनी अमावस्या पर संगम तट पर स्नान करने का सबसे ज्यादा महत्व माना जाता है। अगर वहां पर स्नान ना हो सके तो गंगा जी में स्नान करना बड़ा ज्यादा शुभ माना जाता है। अगर गंगा जी में स्नान ना भी हो सके तो किसी भी पवित्र नदी में स्नान करना चाहिए। और वहां पर भी स्नान नहीं हो सके तो जैसे कि आपको पहले बताया है, घर में रहकर स्नान करना चाहिए। नहाने के जल में थोड़ा सा गंगा जल मिला लिया जाए तो गंगा स्नान का पुण्य फल मिल जाता है। तो विशेष बात यही है कि मौनी अमावस्या के दिन अवश्य ही स्नान करना चाहिए। तीर्थ स्थान में या घर में स्नान जरूर करें और जितनी जल्दी हो सके सुबह स्नान कर लेना चाहिए। तो अब हम आपको यहाँ पर बता रहे हैं कि मौनी अमावस्या को मौनी अमावस्या के नाम से क्यों जाना जाता है। तो हमारे हिंदू धर्म ग्रंथों में स्पष्ट बताया गया है कि मौनी अमावस्या के दिन ही मनु ऋषि का जन्म हुआ था और मनु शब्द से ही इस अमावस्या को मौनी अमावस्या के नाम से जाना जाने लगा। बहुत से भक्त मौनी अमावस्या के दिन मौन व्रत रखते हैं। हमारे हिंदू धर्म ग्रंथों में स्पष्ट बताया गया है कि मन के देवता चंद्रदेव हैं और अमावस्या के दिन चंद्रमा के दर्शन नहीं होते। इस कारण मनुष्य की मन की स्थिति बिगड़ने लगती है, इसलिए मौन रहकर मन को संयमित करने का विधान है। इस कारण काफी ऋषि मुनि और भक्त मौनी अमावस्या के दिन मौन रहते हैं। अगर मौन ना रखा जा सके तो भगवान जी के नामों का जाप और संकीर्तन करना चाहिए। मौनी अमावस्या के दिन भगवान जी के नामों का जाप अधिक से अधिक करना चाहिए। जितना अधिक भगवान की याद आएगी उतना ही जिंदगी में पुण्य बढ़ेंगे और पुण्य बढ़ेंगे तो जिंदगी में अपने आप भगवान की कृपा से सुख, शांति और आनंद आ जाते हैं। तो अब हम आपको यहाँ पर बताने जा रहे हैं कि मौनी अमावस्या के दिन किस चीज का दान करना सबसे ज्यादा शुभ माना जाता है। तो हमारे हिंदू धर्म ग्रंथों में स्पष्ट बताया गया है कि मौनी अमावस्या के दिन तिल का दान करना चाहिए, तिल के बने हुए लड्डुओं का दान करना चाहिए, तिल के तेल का दान करना चाहिए, वस्त्र और आंवले का दान भी शुभ माना जाता है। और हमारे हिंदू धर्म ग्रंथों में स्पष्ट बताया गया है कि मौनी अमावस्या के दिन सूर्यदेव भगवान को दूध और तिल के साथ अर्घ्य देना चाहिए। इतना करने मात्र से मनुष्य की सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। यहाँ पर यह बात भी ध्यान देने योग्य है कि कुछ न कुछ धन का दान भी अवश्य देना चाहिए। वो आप किसी विद्वान ब्राह्मण को भी दे सकते हैं या किसी जरूरतमंद व्यक्ति को भी दे सकते हैं। कुछ न कुछ धन का दान अवश्य करना चाहिए। धन की मात्रा नहीं देखी जाती, देने वाले की श्रद्धा देखी जाती है। अगर आपके मन में श्रद्धा है तो भगवान थोड़े से दान से भी प्रसन्न हो जाते हैं। भगवान की आज्ञा का पालन करने वाला मनुष्य सदैव ही भगवान की कृपा का अधिकारी बन जाता है। इस कारण मौनी अमावस्या के दिन कुछ न कुछ दान पुण्य अवश्य करना चाहिए ताकि जीवन में अधिक से अधिक भगवान की कृपा को प्राप्त किया जा सके। और एक और विशेष बात हम आपको यहाँ पर बताने जा रहे हैं। हमारे हिंदू धर्म ग्रंथों में स्पष्ट बताया गया है कि मौनी अमावस्या के दिन देवता और पितर प्रयागराज में आकर अदृश्य रूप से संगम में स्नान करते हैं। इस दौरान ब्रह्म मुहूर्त में गंगा में स्नान करने से आयु लंबी होती है और आरोग्य की प्राप्ति होती है। जो लोग गंगा जी में स्नान नहीं कर सकते वो इस दिन गंगा जल को नहाने के जल में मिलाकर घर में ही स्नान कर सकते हैं, तो भी भगवान की कृपा मिलती है। और सबसे बड़ी विशेष बात हम आपको यहाँ पर बताने जा रहे हैं कि मौनी अमावस्या के दिन या किसी और भी अमावस्या के दिन अगर आप अपने पितरों के निमित्त कुछ भी दान पुण्य करते हैं तो इससे पितरों को संतुष्टि मिलती है। किसी कारण से अगर किसी के पितर किसी नीच योनि में पड़े हों तो उनकी सदगति हो जाती है। इस कारण भी मौनी अमावस्या के दिन कुछ न कुछ दान अवश्य करना चाहिए। आपने देखा ही होगा कि काफी लोग मौनी अमावस्या के दिन चाय का और साथ में किसी और चीज का भंडारा लगाते हैं। मौनी अमावस्या हो या कोई और अमावस्या हो, ऐसे शुभ कार्य अमावस्या तिथि को अवश्य ही करने चाहिए। जितना हो सके दान पुण्य करना चाहिए। अगर आप अधिक कुछ ना भी कर पाएं तो मौनी अमावस्या के दिन आप दूध लेकर मंदिर में चढ़ा आएं, उसे भगवान के मंदिर में आप ले जाएं या किसी जरूरतमंद व्यक्ति को आप कुछ दूध अवश्य दे आएं। उसके साथ में आप चीनी भी जरूर देकर आएं। इतना करने मात्र से आपके जीवन में भगवान की बड़ी ज्यादा कृपा हो जाएगी, क्योंकि भगवान तो सदा ऐसे भक्तों से संतुष्ट होते हैं जो भगवान की आज्ञा का पालन करते हैं। और हमारे शास्त्रों में जो कुछ भी नियम बताए गए हैं वो सब भगवान की आज्ञा है। तो मौनी अमावस्या 2024 के संबंध में अपनी ओर से हमने सारी जानकारी वैसे तो आपको दे दी है, फिर भी आपके मन में कोई भी प्रश्न हो तो आप निसंकोच कमेंट करके प्रश्न पूछ सकते हैं। आपके प्रश्न का उत्तर अवश्य आपको दिया जाएगा। तो आपको हम ये भी बता दें कि मौनी अमावस्या की कथा की वीडियो भी हमारे चैनल पर डाली जाएगी, उस कथा को भी आप अवश्य सुने, भगवान की कृपा मिलेगी। और माघ मास के इस पावन समय में माघ मास महत्व की कथाओं को भी प्रतिदिन हमारे चैनल पर सुनाया जा रहा है। उन कथाओं को सुनने मात्र से भगवान की कृपा मिलती है, जीवन में धन संपत्ति मिलती है, मनुष्य की सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। तो उन कथाओं को भी आप जरूर सुनें। तो Mandir Shri Bansi Wale Mahatma YouTube चैनल की ओर से आज की इस विशेष वीडियो को देखने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी की मौनी अमावस्या तिथि की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय मौनी अमावस्या तिथि की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।